दोस्तों 2024 में मैसी लेकर आया है नई सीरीज़ का नया ट्रैक्टर। अब यह ट्रैक्टर आपको Dyna Smart सीरीज़ पर देखने को मिलने वाला है। जैसे कि इसमें आपको जो पहले डायना ट्रक मिलता था, लेकिन अब आपको Dyna Smart सीरीज़ पर देखने को ये ट्रैक्टर मिल जाता है। सबसे पहले इस ट्रैक्टर की मैं आपको एसएफसी दिखाना चाहूँगा तो आप देख सकते हैं इस ट्रैक्टर को लॉन्च किया गया है मात्र दो सौ पैंसठ ग्राम किलोवाट पर घंटे की एसएफसी के साथ, और इसमें आपको इकतीस पॉइंट आठ किलोवाट की पीटीओ पावर देखने को मिलने वाली है। साथ ही कंपनी ट्रैक्टर पर दे रही है 24 गियर, यानी कि इस ट्रैक्टर को आप 12 गियर आगे चला सकते हैं, वहीं 12 गियर पीछे चला सकते हैं। इसमें आपको मिलने वाला है सरल शिफ्ट गियर बॉक्स, जिससे कि आपका ट्रैक्टर जिस गियर पर आगे चल रहा है उसी गियर पर आप ट्रैक्टर को पीछे भी कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाना चाहूँगा मैं, तो देख सकते हैं इसका डैशबोर्ड कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश वाला दिया है, जिसमें आपको इंजन के पूरे 3000 आरपीएम देखने को मिलने वाले हैं। सब कुछ आपको एनालॉग के साथ में यहाँ पर डैशबोर्ड पर देख सकते हैं। इसमें आपको इंडिकेटर के लिए बल्ब टाइप में देखने को मिल जाते हैं। हावर्स मीटर का यूज़ किया गया है कंपनी इसमें मिनी स्क्रीन का, और यहाँ पर आप देख सकते हैं low high medium gear box, जो कि फुल्ली साइड गियर में आपको देखने को मिलने वाला है, वो देखने को मिल जाता है। और इस तरफ आप देख सकते हैं वन टू थ्री फोर वाला लीवर देखने को मिल जाता है। दोस्तों इसमें आपको जो प्लेटफॉर्म मिलने वाला है पूरी कारों वाली फीलिंग देने वाला है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी दे रहा है हाइड्रोलिक कंट्रोल के लिए दो लीवर, पोजीशन कंट्रोल लीवर और ड्रॉप कंट्रोल लीवर। साथ में आपको यहाँ पर देख सकते हैं पार्किंग ब्रेक देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको सामान रखने के लिए मिल जाता है। लीवर काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश देखने को मिल जाता है। कारों वाली फीलिंग देने के लिए इसमें कंपनी ने एक से बढ़कर एक फीचर्स दिए हैं, जैसे कि इसमें आपको हाइड्रोलिक लॉक देखने को मिल जाता है, जिससे कि ट्रैक्टर की सेंसिंग को कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहूँगा, देख सकते हैं यहाँ पर भी आपको एक्स्ट्रा बॉक्स देखने को मिल जाता है, जिसमें आप मोबाइल वगैरह रख सकते हैं या फिर कोई भी पेपर वगैरह रख सकते हैं। यहाँ पर आपको सामने प्लास्टिक टाइप की डिप्पी देखने को मिल जाती है। यहाँ पर देख सकते हैं स्टॉपर स्विच, साथ में आपको यहाँ पर बटन देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको 12 वोल्ट का सॉकेट भी देखने को मिलने वाला है। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा, देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश इसमें आपको स्विच देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश बनाया गया है। यहाँ पर आपको लाइट के कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी दे रहा है फ्यूज़ बॉक्स, जो कि आपको कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है, जो कि आप फ्यूज़ को बड़े ही आसानी से बदल सकते हैं, जो कि आपको ये बाहरी सिस्टम देखने को मिलने वाला है। बहुत सी बार देखा गया है नया क्लच चपक जाता है, जिससे कि फिंगर वगैरह की सेटिंग करने के लिए ट्रैक्टर को बीच से खोलना पड़ता है, वो ना खोलना पड़े, यहाँ पर आपको प्लेट मिल जाती है। साथ में यहाँ पर आपको ढाई किलो वाट का बारह बोल्ट दमदार सेल्फ मोटर दिया गया है, जो कि आपको देख सकते हैं कुछ इस तरह का सेल्फ मोटर मोटा वाला, जो कि लंबाई वाला कम में दिया गया है, वो मिल जाता है। और इसमें कंपनी दे रही है dual acting hydraulic power steering, जिसमें देख सकते हैं कुछ इस तरह का सिलेंडर आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों इसमें आपको जो व्हील बेस मिलने वाला है 1935 mm का मिल जाता है, जो कि जगह जगह इस लंबाई काफ़ी ज़्यादा बढ़ाई गई है, जिससे कि ट्रैक्टर आप ट्रॉली वगैरह पर बहुत ही आसानी से यूज़ कर सकते हैं, फ्रंट लिफ्टिंग नहीं करेगा। और इसमें आप देख सकते हैं जो कंपनी टायर दी है, इसमें आपको एम आर एफ का टायर देखने को मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने इसमें भी आपको एम आर एफ का टायर दिया है। वहीं अगर बात की जाए साइज़ की, तो इसमें आपको आठ अठारह का फ्रंट टायर साइज़ देखने को मिल जाता है, जो कि पिछला हिस्सा आपको पीछे वाला जो टायर मिलने वाला है चौदह का टायर मिल जाता है। ऑप्शनल में आप सोलह का भी टायर ले सकते हैं। इसमें आपको दोनों सिस्टम देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों देख सकते हैं ट्रैक्टर का पूरा लुक कुछ इस तरह का मिलने वाला है। यह है मैसी की तरफ से आने वाला मैसी फार्गुसन दो सौ चौवन D I Dyna smart four wheel drive में आने वाला ये लेटेस्ट 2024 मॉडल, जिसमें अगर बात की जाए ट्रैक्टर के डायमेंशन की, यानी कि लंबाई चौड़ाई वजन की, तो ट्रैक्टर का पूरा वजन आपको जो मिलने वाला है इसमें आपको 2150 किलोग्राम का ट्रैक्टर का पूरा वजन मिल जाता है। साथ में इसमें आपको छत्तीस सौ बयालीस एम एम की लेंथ मिलने वाली है। लेंथ की अगर बात की जाए यानी कि चौड़ाई की, तो इसमें आपको सत्रह सौ चौरासी एम एम की मिल जाती है। वहीं इसमें आपको उन्नीस सौ पैंतीस एम एम का व्हील बेस मिल जाता है। तीन सौ नब्बे एम एम के आसपास इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलने वाला है। ट्रैक्टर पर आपको कंपनी दे रहा है, देख सकते हैं कुछ इस तरह का बोनट जो कि सिंगल पीस बोनट दिया गया है। ड्राई टाइप का डुअल एलिमेंट वाला एयर फिल्टर देखने को मिल जाता है जो कि फ्रंट बोनट के अंदर ही माउंट किया गया है। और इसमें आपको फ्रंट में ही बैटरी जो कि अठासी एच बारह वोल्ट की एमारॉन कंपनी की बैटरी इसमें देखने को मिलने वाली है। दोस्तों यहाँ पर दिखाना चाहूँगा मैं आपको, देख सकते हैं काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी की जाली देखने को मिल जाती है जो कि फ्रंट में और साइड में दोनों तरफ आपको जाली देखने को मिल जाती है। दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा जगह कम है जिसमें आपको दिखाना चाहूँगा ट्रैक्टर के यहाँ पर जो आपको इंजन मिलने वाला है काफ़ी ज़्यादा हाई परफॉर्मेंस वाला कंपनी इसमें दे रही है। देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंजन जिसमें आपको कंपनी ने यहाँ पर देख सकते हैं वाटर फिल्टर, वाटर सेपरेटर यानी कि टू इन वन वाला इसमें सिस्टम दिया है, जिससे कि आपका ट्रैक्टर वाटर फिल्टर या फिर डीजल सेपरेटर का काम भी करने वाला है, जो कि देख सकते हैं इसमें आपको टू इन वन सिस्टम मिल जाता है। इसमें अगर बात की जाए इंजन की, तो इस ट्रैक्टर को लॉन्च किया गया है पचास एच पी कैटेगरी के अंदर, जिसमें आपको तीन सिलेंडर का सत्ताईस सौ सीसी के अंदर आने वाला वाटर कूल्ड दमदार इंजन देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर देख सकते हैं डबल टेंडम पंप का यूज़ किया गया है। बात कर लेते हैं इसकी स्टीयरिंग की, इसमें कंपनी दे रहा है dual acting hydraulic power steering और इसमें आपको क्रॉस टाइप की देख सकते हैं फ्रंट एक्सल देखने को मिलने वाली है। ट्रैक्टर पर चढ़ने के लिए आपको सिंगल पायदान देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा भारी भरकम बनाया गया है। और इसमें अगर बात की जाए क्लच की, तो इस ट्रैक्टर पर आपको डबल क्लच देखने को मिलने वाला है। दोस्तों ऊपर चढ़ने के बाद देख सकते हैं व्यू कुछ इस तरह का मिल जाता है। वहीं इसमें आपको जो पीटीओ मिलने वाली है क्वाड्रा पीटीओ देखने को मिल जाती है जो कि पाँच सौ चालीस स्टैंडर्ड आर के साथ में मिल जाती है, जी एस पीटीओ और इसमें आपको स्लिप्टो पीटीओ भी देखने को मिलने वाली है। यानी कि पीटीओ के मामले में हर प्रकार की पीटीओ आपको देखने को मिल जाती है। इस तरफ देख सकते हैं आपको लो मीडियम हाई का लीवर देखने को मिल जाता है। दोस्तों इसको लॉन्च किया गया है फुल्ली साइड गियर के साथ में और यहाँ पर आप देख सकते हैं वन टू थ्री फोर वाला लीवर देखने को मिलने वाला है। साथ में आपको हाइड्रोलिक कंट्रोल के लिए दो लीवर देखने को मिल जाते हैं। ब्रेक की अगर बात की जाए, इसमें आपको ऑयल वाले ब्रेक देखने को मिलने वाले हैं, जिसमें आपको काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी वाले पैडल देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों इसमें आपको मिल जाता है सरल शिफ्ट गियर बॉक्स, जिस गियर पर आपका ट्रैक्टर आगे चल रहा है उसी गियर पर आप ट्रैक्टर को पीछे भी कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो डैशबोर्ड आपको मिलने वाला है काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश डैशबोर्ड देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको इंजन की पूरे तीन हज़ार आर पी एम मिलने वाले हैं। साथ में इसमें आप देख सकते हैं फुल्ली एनालॉग टाइप में आपको मिल जाता है। बाकी इसमें आपको मिनी स्क्रीन दिया गया है हावर्स मीटर का यूज़ करने के लिए। वहीं अगर बात की जाए ऊपर के व्यू की, ऊपर का व्यू देख सकते हैं कुछ इस तरह का मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको ये फ्यूल टैंक के लिए इसमें आपको ढक्कन मिलने वाला है। वहीं इसमें आपको जो फ्यूल टैंक मिल जाता है कंपनी इसमें दे रही है अंठावन लीटर वाला फ्यूल टैंक और इसमें आपको साइड माउंट साइलेंसर देखने को मिलने वाला है। दोस्तों ये तो अगर ट्रैक्टर के ऊपर का व्यू, साइड का व्यू। बात कर लेते हैं पिछले प्रोफाइल की, साथ ही जानेंगे lifting capacity, PTO HP, PTO type, तो पिछला हिस्सा देख सकते हैं कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है, जिसमें कंपनी लोअर लिंक क्वालिटी देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा मजबूत दी है और इनमें आपको जैक सिस्टम मिलने वाला है, जो कि गोल टाइप में आपको जैक मिल जाता है। इसकी लोअर लिंक को कंट्रोल करने के लिए और इसमें हिच देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी वाली दी गई है। दोस्तों, इसमें आपको थ्री पॉइंट लिंकेज दिए गए हैं टॉप लिंक को फंसाने के लिए और इसमें आपको क्वार्टर पीडीओ साथ में देखने को मिल जाता है ये ट्रैक्टर। और दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी इसमें दे रहा है सिंगल रॉड, साथ में आपको ट्रॉली वगैरह यूज़ करने के लिए सिंगल कंट्रोल वाल्व ना हटाकर कंपनी इसमें दे रही है डबल कंट्रोल वाल्व, जिससे कि आप tripping trolley reversible plough laser leveller बड़ी आसानी से चला सकते हैं। दोस्तों, इसमें आपको जो कंपनी एक्सेल प्रोवाइड करा रही है देख सकते हैं, इसमें आपको फिक्स्ड फेंडर का यूज़ किया गया है, लेकिन इसमें आपको ईपीआई टाइप का एक्सेल देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा भारी भरकम एक्सेल इसमें दिया गया है। वहीं दोस्तों, इसमें अगर बात की जाए लिफ्टिंग कैपेसिटी की, तो इस ट्रैक्टर पर जो आपको लिफ्टिंग कैपेसिटी मिलने वाली है 2050 किलोग्राम की लिफ्टिंग कैपेसिटी आपको देखने को मिल जाती है। लोअर लिंक क्वालिटी देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा हाई देखने को मिल जाती है, जिससे कि आप कोई भी काम बड़े आसानी से कर सकते हैं, ना ही कोई टूट फूट होने वाली है, ना ही कुछ होने वाला है। और पिछला भी देख सकते हैं कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है। इसमें रात में काम करने के लिए सिंगल आपको हॉरिजॉन्टल टाइप की हेडलाइट देखने को मिल जाती है, साथ में आपको प्लास्टिक का टोल बॉक्स दिया गया है पीछे, और सीट के पीछे आपको प्लास्टिक का फ्रेम मिल जाता है, जिससे कि आप बॉर्डर वगैरह होल्डर कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर करना इसी तरह के नए नए वीडियोस देखने के लिए। दोस्तों, अगर आप किसी और ट्रैक्टर का रिव्यू देखना चाहते हैं कमेंट कर सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे आपके कमेंट का वीडियो अपलोड करने की।